काली माता का यह प्रसिद्ध मंदिर मां के शक्तिपीठों में से एक है। शक्तिपीठ उन पूजा स्थलों को कहा जाता है जहां सती मां के अंग गिरे थे। पुराणों के अनुसार पिता दक्ष के यज्ञ में अपमानित हुई सती ने योग बल द्वारा अपने प्राण त्याग दिए थे। धार्मिक और ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण pavagadh mandir का इतिहास 500 सालों से भी पुराना है। पावागढ़ पर सती का वक्षस्थल गिरा था। जगतजननी के स्तन गिरने के कारण इस जगह को बेहद पूजनीय और पवित्र माना जाता है। यहाँ पर ऊपर चढ़ने के लिए 1800 सीढ़ियां हैं। इसके अलावा रोपवे की भी स्थापना की गई है। माता का मंदिर गुजरात की प्राचीन राजधानी चंपानेर के पास वडोदरा शहर से लगभग 50 किलोमीटर दूर पावागढ़ की पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। इस मंदिर में मां काली की दक्षिणमुखी प्रतिमा विराजमान है, जिनकी पूजा तंत्र मंत्र से होती है। इक्यावन शक्तिपीठ गुजरात का अंबाजी का मंदिर जहां गिरा था देवी सती का हृदय बिना मूर्ति होती है। पूजा गुजरात की ऊंची पहाड़ी पावागढ़ पर बसा मां कालिका का शक्तिपीठ सबसे जागृत माना जाता है। यहाँ स्थित काली मां को महाकाली कहा जाता है। कालिका माता का यह प्रसिद्ध मंदिर मां के शक्तिपीठों में से एक है। ऐसा माना जाता है कि मां पार्वती के दाहिने पैर की अंगुलियां पावागढ़ पर्वत पर गिरी थी। कोरोना लॉकडाउन के चलते 111 दिनों से बंद मां कालिका का pavagadh mandir भक्तों के लिए आज से खोल दिया गया है। देश के चौंसठ शक्तिपीठों में से एक pavagadh mandir वडोदरा के पास पावागढ़ पर्वत पर स्थित है। सरकारी गाइडलाइन के अनुसार मंदिर मंगलवार सुबह छह बजे खोला गया, जो शाम के सात दशमलव तीन शून्य पर बंद कर दिया जाएगा। सड़क मार्ग से गुजरात में एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल होने के कारण इस जगह पर आप सड़क मार्ग से भी आसानी से पहुंच सकते हैं। अगर आप वडोदरा से यात्रा कर रहे हैं तो आप टैक्सी ले सकते हैं। यहाँ से पावागढ़ की दूरी 45 किलोमीटर है।
नवरात्र के समय इस मंदिर में श्रद्धालुओं की खासी भीड़ उमड़ती है। लोगों की यहाँ गहरी आस्था है। उनका मानना है कि यहाँ दर्शन करने के बाद माँ उनकी हर मुराद पूरी कर देती है। शक्तिपीठ संपादित करें। जगतजननी के माताजी के दक्षिण पैर का अंगूठा गिरने के कारण इस जगह का नाम पावागढ़ हुआ। रण इसको बेहद पूजनीय और पवित्र माना जाता है। यहाँ की एक खास बात यह भी है कि यहाँ दक्षिण मुखी काली माँ की मूर्ति है, जिसकी दक्षिण रीति अर्थात तांत्रिक पूजा की जाती है। इस पहाड़ी को गुरु विश्वामित्र से भी जोड़ा जाता है। कहा जाता है कि गुरु विश्वामित्र ने यहाँ काली माँ की तपस्या की थी। यह भी माना जाता है कि काली माँ की मूर्ति को विश्वामित्र ने ही प्रतिष्ठित किया था। यहाँ बहने वाली नदी का नामकरण भी उन्हीं के नाम पर विश्वामित्री किया गया है। काली माता का यह प्रसिद्ध मंदिर माँ के शक्तिपीठों में से एक है। शक्तिपीठ उन पूजा स्थलों को कहा जाता है जहां सती माँ के अंग गिरे थे। पुराणों के अनुसार पिता दक्ष के यज्ञ में अपमानित हुई सती ने योग बल द्वारा अपने प्राण त्याग दिए थे। सती की मृत्यु से व्यथित शिवशंकर उनके मृत शरीर को लेकर तांडव करते हुए ब्रह्मांड में भटकते रहे। इस समय मां के अंग जहां जहां गिरे वहीं शक्तिपीठ बन गए। माना जाता है कि पावागढ़ में मां के दाहिने पैर की अंगुली गिरे थे। इतिहास बहुत पुराना है। यह मंदिर इस क्षेत्र के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है और यहाँ बड़ी संख्या में तीर्थयात्री पहुँचते हैं। Kalika Mata temple history. UNESCO ने इस मंदिर को विश्व धरोहर की सूची में भी शामिल किया है। कालिका माता का मंदिर गुजरात के पंचमहल जिले के पावागढ़ में पहाड़ी की चोटी पर बना हुआ है। इस मंदिर का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में किया गया था। इस मंदिर के शिखर को पंद्रहवीं शताब्दी में मुस्लिम आक्रमणकारी सुल्तान महमूद बेगड़ा द्वारा चंपानेर पर हमले के दौरान ध्वस्त कर दिया गया था। इसके साथ ही वहां पीर सदन शाह की दरगाह बनाई गई। चूंकि मंदिर के शीर्ष पर दरगाह प्रबंधन का कब्जा था, यही कारण है कि इतने वर्षों तक वहां कोई शिखर या स्तंभ स्थापित नहीं किया जा सका ताकि मंदिर का चिन्ह फहराया जा सके। कई दौर की बातचीत के बाद दरगाह कमेटी के अधिकारियों ने इस अनुरोध को स्वीकार करते हुए मंदिर के ऊपरी शिखर को खाली करा दिया, जिसके बाद वहां झंडा फहराने के लिए पिलर लगाने का रास्ता साफ हो गया था। इसके साथ ही यूनेस्को ने इस मंदिर को विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया है।
दो चरणों में किया गया मंदिर का पुनर्निर्माण। इस मंदिर का पुनर्निर्माण दो चरणों में किया गया है। इसके पहले चरण का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने अप्रैल 2022 में किया था। इस कार्यक्रम में दूसरे चरण के तहत पुनर्निर्मित जिस हिस्से का उद्घाटन आज किया गया है, उसका शिलान्यास प्रधानमंत्री ने 2017 में किया था। इसमें मंदिर के आधार का विस्तार और तीन स्तरों पर परिसर, स्ट्रीट लाइट, सीसीटीवी प्रणाली जैसी सुविधाएं शामिल हैं। सदियां बदलती हैं, युग बदलते हैं, लेकिन आस्था का शिखर शाश्वत रहता है। वहीं मंदिर की शिखर पर ध्वज फहराते हुए पीएम ने कहा कि ये शिखर ध्वज केवल हमारी आस्था और आध्यात्म का ही प्रतीक नहीं है, ये इस बात का भी प्रतीक है कि सदियां बदलती हैं, युग बदलते हैं, लेकिन आस्था का शिखर शाश्वत रहता है। पीएम ने कहा कि आज का ये पल मेरे अंतर्मन को विशेष आनंद से भर देता है। उन्होंने कहा कि कल्पना कर सकते हैं कि पांच शताब्दी के बाद और आज़ादी के 75 साल के बाद तक मां काली के शिखर पर ध्वजा नहीं फहरी थी, आज ध्वजा फहरी है। कथा संपादित करें। इसी तरह पावागढ़ के नाम के पीछे भी एक कहानी है। कहा जाता है कि इस दुर्गम पर्वत पर चढ़ाई लगभग असंभव काम था। चारों तरफ खाइयों से घिरे होने के कारण यहाँ हवा का वेग भी चहुतरफा था, इसलिए इसे पावागढ़ अर्थात ऐसी जगह कहा गया जहाँ पवन का वास हो। यह मंदिर गुजरात की प्राचीन राजधानी चांपानेर के पास स्थित है, जो वडोदरा शहर से लगभग 50 किलोमीटर दूर है। pavagadh mandir ऊंची पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। काफी ऊंचाई पर बने इस दुर्गम मंदिर की चढ़ाई बेहद कठिन है। अब सरकार ने यहाँ रोपवे सुविधा उपलब्ध करवा दी है, जिसके जरिए आप पहाड़ी तक आसानी से पहुंच सकते हैं। यह सुविधा माछी से शुरू होती है। यहाँ से रोपवे लेकर श्रद्धालु पावागढ़ पहाड़ी के ऊपरी हिस्से तक पहुंचते हैं। रोपवे से उतरने के बाद आपको लगभग 250 सीढ़ियां चढ़ना होंगी, तब जाकर आप मंदिर के मुख्य द्वार तक पहुंचेंगे।
ऐसे वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है आप लोगों के प्यार की। आप सबका हमें प्यार ऐसा ही मिलता रहे। सिर्फ एक सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। Thank you.